Hello students welcome to ill mystery school आज हम देखेंगे के हम फाइवर पे अपना अकांट कैसे क्रेइट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ हमने अकांट करना नहीं देखना हम यह देखेंगे उसको effective कैसे बना सकते हैं कि अगर Fiverr पे काम करना है तो काम करने के लिए जरूरी है कि हमारा एक अकाउंट भी अच्छा सा बना हो तब ही लोग काम देंगे और इसके इलावा अगर हम Fiverr पे काम करना जा रहे हैं और long term काम करना जा रहे हैं उसके लिए कुछ चीजों का फ्याल रखना जरूरी है तो Fiverr पे अकाउंट बनाना तो वैसे easy और simple है बस यह जो कुछ चीजें हैं तो का धियान रखना है तो सबसे पहले हम Google पे जाके अपने Fiverr की website open करनेंगे Fiverr की website है www.fiverr.com तो यहां पे की मेरे पास ही है इसको मैं open करूँगी तो मेरे पास इस तरह का page open हो जाएगा अब यहां पे sign in और join का option है Sign in तब करेंगे जब हमारा account create हुआ होगा Join करेंगे हम यहां पे तो join करेंगे तो यहां पे मेरे पास कुछ options आना है पहले हमारे पास आरहा है Facebook Facebook पे क्या है Facebook पे अगर हम करते हैं तो अगर कभी भी Facebook ID बैन हो जाती है तो हमारा Fiverr का account भी automatically बैन हो जाएगा तो यह एक किसम का secure तरीका नहीं तो यह Facebook से अगर हम connect करेंगे तो हमारी ID अगर कभी जिन्दगी में बैन हो जाती है तो हमारा Fiverr का account भी हमारा बैन हो जाएगा और सब कुछ हमारा data जो भी होगा वह भी चला जाएगा इसके इलावा हमारे पास अगली जो option है वह है Google Google पे क्या है कि जब हम Google से account create करेंगे तो वह automatically Google पे नेम है वह Fiverr का username बन जाए उसको change भी नहीं कर सकेंगे और profile picture भी वही आएगी हमेशा जो हमारी Google के होगी उसके वाद हमारी है Apple ID Apple ID भी यही है वही वाला name आएगा और profile picture और हम उसको change नहीं कर सकेंगे तो हम manually यहाँ पे अपना email लिखेंगे ना इनमें से किसी option पे नहीं जाएंगे यहाँ पे हम अपना email लिख लेते हैं तिके हमने अपना email लिखा और हमने continue कर दिया अब जब continue कर देंगे यहाँ पे वह पूछेगा आप username क्या रखना चाहरे है और password क्या रखना चाहरे है और इसके बाद हमारा join हो जाएगा अब username में हमने कोई भी ऐसा name नहीं रखना कि हम जैसे के हम रख लेते हैं हम different types के name रख लेते हैं जैसे Facebook पे रखे होते हैं उससे के name नहीं रखने हमने एक professional account create करना है तो इसके लिए हमें अपना real name अगर आप चाहते हैं आप रखना चाहते हैं तो फिर आप जैसे बाद कोई shop नहीं रखने हैं अगर आप का काम है graphic designing का आप अपना name लिखे अपना name लिखे इस तबर के कुछ भी लिख सकते हैं अब यहां पे हम real name लिखे आप पासवर्ड आप जो मर्जी लिख सकते हैं मैं अपना पासवर्ड लिख लिख लिए पासवर्ड मैंने लिख लिख लिया च्वाइन करते साथ ही हमारा यहां पे अकाउंट क्रियेट हो गया इस तरह से हम एजिली अपना कोई भी क्रियेट कर सकते हैं